असलामेकुम स्टूडेंट्स तो मेरे सब लोग खेरियस से होगे आज जो चेप्टर पढ़ने जा रहे हो जो है चेप्टर नबर फाइव क्यूज क्यूज जो है वो कतार होती है एक्यूज इस पेशल टाइप आफ लीनियर स्ट्रक्चर इट वोल्ड शीरीज आफ आइटम्स लेफ้ल लेफ All ॐस क्यों तो पहले वह fare फिए लेफ हो फिए वह जो मैं आता था था तो पहले वह और fact । पहले आ था फिए बहुंजें है Hey डिा बहु जो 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 आएमिक न्व करतार ओनधे जाके लगेगा तो elements can be inserted at the back of the queue and only the front element can be accessed and modified ticket लेनी है तो ticket किसके में लेगी जो front पर बंदा खड़ा होगा उसको ticket में लेगी ठीक है only the front element can be accessed and modified तो software's के अंदर जो queues होती है हमारे पास उसमें क्या होता है जो front element होगा उसको हम read करेंगे और उसको modify करेंगे the end at the end at which the elements is inserted is called rare जहां पर जो पीछे जो बंदा जहां पर आगके तार भी लगता है उसको software में कहते है rare और rare and the end at which the element can be deleted deleted बतलब जहांसे वो बंदा front पर खड़ा होगा तो उसको कहते है front जहां पर जहांसे element उसको delete कर सकते हैं या जहांसे element को process कर सकते हैं जिस बंदे का ticket process कर सकते हैं जिस बंदे का case process कर सकते हैं उसको कहते है front जो front जहांसे जहांपे बंदा जो क्तार में लग हो पहले उसको कहेंगी front और जहांसे जहांसे बंदे कातार में लग सकते हैं इंसर्ट हो सकते हैं तो rare structure of queue is the same as that of the line of people a person who wishes to stand in a line must go to the back जिस बंदे कातार में लगना तो वो back side से आएगा and the person in front of the line is served the queue is first in first out the purpose of queue is to provide some form of buffering software computers के अंदर ना buffering किस तरह provide करते हैं उसमें यह जो data पहले आगिया होता है उसको पहले read किया जाता है process management विस्तावर होती है software queues for example in time sharing system in a computer programs are added to a queue and executed one after the other जो program CPU के पास पहले पहुंचाता है वो पहले execute होता है जो program CPU के पास पहले पहुंचाता है जो दूसरे नंबर पे पहुंचता है वो दूसरे नंबर पे execute होता है आपने आगे जाके printing system में यह सारी चीज़ें पढ़नी है buffer between the fast computer and slow printer ठीक है printer है slow और हमारे computer है fast जब हम कोई print भेजती है ना तो उसके द्रिम्यान में buffer होता है जो buffer करता है documents निसाल की दोर में dust pages है वो तुमने ठक करके भेज़ दिये MS Word ने dust pages भेज दिये आगे printer slow है तो वो द्रिम्यान में जो pages की dust pages की जो Q है वो बन जाएगी और Q से one by one उठाता जाएगा pages और प्रिंट करता जाएगा फिर दुसरे बने को टीकत देनीए तो यहां से बनना डीट हाँ वो टीकर लिएगा ठीक है अगर बें किस बनते ने आ ने लिए तो वो rare से ऐड होगा lea v suppression the above figure आपने पांच वे बंदे करना तो हमें इसके सामने जो चार बंदे हैं उनको पहले डिलीट करना पड़ेगा चार बंदों को पहले टिकट मिलेगी पांच वे को जब तब जागबाद में जाके मिलेगी एंटोलीट करेंगे यार उसको टिकट देंगे तब इसको खतार में से निकानेगे ना डिलीट फर्स ठीक है the representation of q's and q's may be represented in computer in various ways. The Best and The EasiestÚ WAY to represent a q' is by using a Linear Array और भी तरीके कार है, stake implement करने के, q's implement करने के फिलाल हम अभी linear array इस्तमाल करेंगे कि हमने array पढ़ी है तो हम array इस्तमाल कर देखेंगे कि क्यूज को हम कैसे जो है वो मैलिज कर सकते हैं Suppose a linear array Q represents a Q pointer variable F and R वही हमने जब stack पढ़ा तो उसमें हमने एक ही variable पढ़ा था वो variable था टॉप इंसर्ट का पुष कहां पे कहां से होने टॉप पे होने पॉप कहां पे होने वह भी टॉप से होने तो एक वरीबल चाहिए था जबके क्यूज में हमारे पास इंसर्ट कहां से होने रेयर से और रिमूव कहां से होने है सर्फ कहां से होने है फ्रेंट से एफ से क्या है एफ फार फ्रेंट और आर फार रेयर रेयर से क्या करना है इंटर्ट होने है और फ्रेंट से डिलीट हो तो यह कहा है कि हम अर्पा से करें क्यूं वो जिसका नाम हो क्यूं और एफ फार फ्रेंट और आर फार क्या हो रेयर हो इ में जब भी एंदर जो है वो न बंदा आएगा तो R is equal to R plus 1 अभी आर कहां पर एर कहां पर 5 पर है जब भी कोई नय बंदा आएगा तो रेयर में क्या होगा एक का इस दाफ हो जाएगा एड़ी को रहा पलस वा थार्य प्लस वार ब्लस वारी क्या जाएगा इस प्रणट प्रणड प्लस वन तू अब दूसरे बंदे को टेकर जेनी है ठेक है अलकूरी देमा बहुत सिंपल है पहले हमने स्टैक में दो एक वरीबल यह था टॉप का इसमें दो वरीबल दोगे इंसर्ट कहां से होगा रेर से और डिलीट कहां से होगा फरंट से डिलीट कहां होगा फरंट से रेर में जब इंसर्ट करेंगे तो आज इस इकल तो आ इंसर्ट्शन का अल्गुतम देखें, राइट अल्गुतम तो इनक्यू, क्या होगा, रेर इसगल टो रेर ब्लस वन करता है, उससे पहले चेक कर लेना है कि जो रेर है, जो हम इंसर्ट कर रहे है, वहां पे जगह है भी यह नहीं, मिसाल के तोर पर यहां पे हमारे पास इस नहीं पांच मद या लगें वह तो टो क्या करना है इस ग्रेटर देपर टू एं जब हम जो आरम इंसर्ट करने जा रहे हैं जो हम बंदे को बंदे को रहना कि लगाने जारें अलिक प्लट टो एं तो क्या करना है, ओवर फलो भई, और फलो आ है, अभी जो है नहीं नही R is greater than is equal to N नहीं होगा मिसाल के तोर पर अभी M जायना 5 है N 5 है और N 5 है और R RIGHT मिसाल के तोर पर यहां पर दो बंदे खड़े होंगा अभी तक दो बंदे खड़े होंंगे तो R way is rare चैना 2 पर होगा चैना 2 पर होगा यहां पर यहां पर याँ ने नियु आइटम जब आइटम इंसर्ट कर रहे हैं जब अरे यहां पर यहां पर यहां पर देख लेते हैं यह 6 बनीन है तो हम इसको यहाँ पर 5 ही कर देते हैं यह हमारे पास दो पॉइंटर वरीबल्स है पॉइंटर है यह वरीबल्स कुछ भी कर ले तो यह फरंट है और यह रेयर है यह दोनों फिरा मैंने को साइट पर कर देता हूँ if r is greater than equal to n r में क्या है r में कुछ भी नहीं है अभी तो r is greater than equal to n अभी जहरा कोई भी नहीं है r is 0 यह फ्रेंट भी ज़र भी ज़र है तो r में कोई हमने चीज इंसाइट की तो r is greater than equal to n अगर full है तो r is greater than equal to n होगा और यह overflow करतेगा वरना r में r plus 1 करेगा r में पहले 0 है तो r is equal to r plus 1 तो r जो है न वो हमारे पास कहां पर आ जाएगा 1 पर ठीक है r 1 पर आ गया है तो नहीं बंदा इंसाइट कर दिया हमने और हमारे पास क्या आ गया यह विसागे तो पर 34 जो है न एक नंबर आ गया एक बंदा आ गया हमारे पास इसके नंबर 34 है तो यह रेर पे एक value हमने इंसाइट कर दी रेर पे value इंसाइट कर दी है q of r is equal to item कर दी हमने rare पे value इंसाइट कर दी है तो अभी क्या है एक बंदा आया हो है तो जब इसने टिकट देनी है तो एक बंदे को देनी है तो f is equal to zero ठीक हो गया अब इसको delete कर दी अच्छा दूसरा बंदा आ गया मारे पास इसागे तर पे दूसरा बंदा आ गया 55 55 आ गया तो अभी rare जो है ना वो हमने rates इंटर्ट करना होते है तो rare is equal to 22 को देखते है दो बार if r is greater than n equal to 1 r is greater than equal to 1 rare 1 पे है तो greater than equal to 1 n के है 5 है हमारे पास 1 is greater than equal to 1 no overflow नहीं है तो r is equal to r plus 1 करेंगे तो r अभी 1 पे है r पे है तो r गया 2 पे आ जाएगा r 2 पी है तो हमारे पास लुद्धार नबर आया उसको हमने q को q of r पे हमने item सेफ करते हैं मिस्साल के तर पे 55 एक नंबर आया हमारे पास तो वो जो नंबर है वो कहां पे save करते है Q of r पे हमने save करते है और अगर f जो है ना हो माइनस वन पे, f माइनस वन पे नहीं है, f जो है ना हो आल्रेडी वन पे है, तो अगर जो f जो माइनस वन पे था, तो front जो है ना वो, उसको हमने start कर दिया, 0 पे या 1 पे, तो ये indication है कि टिकट देना start कर देना, front से जो है ना remove करना possible कर जाएगा, जो 0, yes is equal to 1, अच्छा ये हमारे पास जो arrays, तो ये हमारे पास जो arrays होती थी, प्रोग्राम के अंदर वो 0 से start होती थी, जबके मैंने 1 से start की हुई है, तो जो algorithm है, उसमें हम 1 से start करते होते हैं, जो code होता था हम उसमें, जो है ना, वो 0 से start करते हैं, अच्छल जो arrays SC++ में, वो 0 से start होती हैं, algorithm में हम बताने के लिए, explain करने के लिए, उसको 1 से start करते होते हैं, ठीक होगी हो, तो ये indication है, f is equal to minus 1 के, अभी जो है ना, वो, 1 को जो है ना, आमने टीकट नहीं दी, 0 पे कर देते हैं, ठीक है, 1 को आमने टीकट नहीं दी, जिरो पे कर देते हैं, ठीक है, 1 को आमने टीकट नहीं दी, तो टीरेट एन आइटम फ्राम देखियो, f is equal to 0 है, तो under flow, ठीक है, f is equal to 0 है, ऊपर f is equal to 0 कर रहा है, और f is equal to 0 है, तो under flow, 1 करना था इसको, वलत किया है, जब front जैर 1 पर लगाया है, तो जब यहाँ पर किया है, उसने, f is equal to minus 1, तो f is equal to 1 करना था, इसको, f is equal to minus 1, तो f is equal to 1, इसको यहाँ पर यहाँ से start करते है, front को, ठीक है, अब यहाँ पर देखते है, if f is equal to minus 1, अब अकर सारी चेज़े, front सारी डिलीट होगे, 0 होगे है, तो वो गएगा, कि अंडर फ्राम सारी आइटम डिलीट होगे, डिलीट आइटम करना है, किसको डि ठीक है, तो q of f, q of f, q of f जो है उसको डिलीट करना है, delete is equal to, delete is equal to, delete is equal to, delete is equal to q of f, q of f, जो f में कहा है, front पे 1 है, q of f जो है जो 34 है, q of f को डिलीट करना है, q of f को डिलीट करना है, if, यह डिलीट करना है, if, यह डिलीट करना है, if f is equal to r, then f is equal to r, r is equal to minus 1, अगर front और rear यहना वो बराबर आ गए front और rear बराबर आ गए front और rear बराबर किस वक्त आएंगे जब एक ही item होगा हमारे पास मिसाल के दोर पे एक ही item है हमारे पास यह एक है यह ही item है और front और rear बराबर है हमारे पास यह situation है तो front और रेर बराबर है उट दोनों एक ही को point कर रहे है तो इस case में अमने पास यह last item है तो उस time में क्या करना है front is equal to rare, front is equal to rare is equal to minus 1, दोनों को जहना minus 1 कर दें, minus 1 की यह indication है कि एक जो q है, वह empty है यो minus 1 कर दिये इसको हटा दिए दोनों को minus 1, minus 1 कर दिये हाँ पर minus 1, minus 1 मैं कर देता हूं, इसको दोनों को touched दो minus 1, minus 1, minus 1 मैं कर देता है टो यह indication है कि q हो empty है else में क्या है, f is equal to f plus 1 ऐस में क्या करना है, f is equal to f plus 1 करना है, f is equal to f plus 1 किया, यह f is equal to f plus 1 किया, तो front किस पर आगिया, front जो है नग टू पर आगिया, जब front टू पर आगिया, तो इस item को जो है राग टिलेट कर दे रहा, प्रंट से डिलीट हो है प्रंट से डिलीट कर दिया F is equal to F is equal to F plus one क्या करें एक आखरी आइटम है। तो दोनों कोügen दो आइटम पड़े हों ने बिडिएक और और बीडुँत दियर और 15 पे है है अब जोबार हमारे इस फेसीएगोल तो जीनों दिलीट और उर्च पर फियो और ड Een YES सब्सक्राइब करते जाएंगे और जब आइटम को डिलीट करते जाएंगे हम तो उसको फ्रेंट प्लस वन करते जाएंगे यह बेसिक से एक algorithm है हमारे पास इंसर्चन का और डिलीशन का क्यूस के अंदर यह क्यूस का जो इंसर्चन और डिलीशन का algorithm है वो उसका प्रोग्राम दिया हो है अब जो है वो ABC करके सेव गरणे के इसके अंदर A B और C सेव हो रहे हैं है तो अब यह कहाए कि अगर मिसाल के तोर पर एबी-सी डिलीत हो जाते हैं । मिसाल के तोर पर एत एकृट बन आ जाती है है ça है सारी एन अब कागर से चाहए और दूगर हो जाती है और है कोई थोई को आता। और आधा पर टुचल के उपर तो जगह बड़ी हुई है तो इस तरह की जो क्यूज है वो अंडर इूटलाइज हो रही है और यह जगह अडर इूटलाइज हो रही है तो इसको इसको अवरकम करने के लिए हमारे पास आती है सर्कुलर क्यूज सर्कुलर क्यूज में यह होगा कि हम फरंड और जो रेर हैं उन दोनों को घुमाते रहेंगे इधर फूल अगर हो जाएगा तो हम इसको यहां पर जो है वो मूव करते रहेंगे जिरो के ओपर यह वन के ओपर मूव करते हैंगे अच्छे जिरो और वन का डिफरेंस नहीं है ज एक सकता contemplator को डिफरेंस नहीं है तो हम जो है जिरो चek उन 20 शीष्रेंस नहीं ही जिरो का यहां पर इपर उल्ट के मुलक उनकर तो इसको शर्पुलर क्यूरिये नहीं है टो अर्पर यहां से रिमो करते जाएंगे और इधर से आड़ करते जाएंगे तो सर्कुलर क्यों का इंसर्ट का और जो डिलीट का अल्गोरिजम है यह आप जो एना देख लीजेगा समझ लीजेगा नेट के ओपर बेताश्य जो है वो वीडियोज पड़ी हुई है आप उसको इसली समझ सकते हैं इसका अल्गोरिजम साथ कोड भी दिया हुआ है यह कोड आप जरूर जाके रन करें जरूर इसको एक्सिक्योट करें यह नेक्स्ट आमारे पास आती हैं डबल एंड डे क्यूज यह डी क्यूज दी क्यूज इस लीनियर स्टक्चर इन विच आइटम के बी एड़े और रिमूट एड़ एडर एंड बही कोई सपेशल बंदा आ गया है कतार में तो उसको फरंट पे लगा देते हैं यह डाक्ट चैक का बात हुंआ है हाई priority ज्आप अपर CPU के ओपर प्रहने, वियुदि ही जुआ है हुआ है है यह में हमादि, रियुभ चिमॆ सकते हैं और एंड हो सकते हैं और अड हो सकते हैं सकता है रेयर से एंड भी हो सकता है कोई भी आइटम डीकु अड़ने क्यों डोनों हो इसके डाइटम से रिमूब भी हो सकता है थिक है इसकी दो वेश्ण से बनाई इस ने इसके इनप्रिस्ट्ट्टेण क्योग्व इनप्रिस्ट्टेड ऊ परी ने के सायंक नूनी ब्लकिंति अविम इन पर मोडा रिइसेंड दिल उन deep चीट्रिद 속 थे ईनपट इन्पूर्डररेयर से होगी input रिस्टिक्टेट क्युं से ऐक कि जो इंपूरो साइड से होगी और बिलेशन जहन दोलों साइडस होने चाहिते हैं जबके आओंट् reasonable stakeholders की ओका ंधियोगी जिलेशन रॉकिए जबके आँसे रिस्तिक्टेड में जो इंसर्शन है वो डोनों एंड से होगी, आॉटपट इसके रिस्तिक्टेड है, इसकी जो ऑडपट है यहां से जब निकलेगा बन्धा, वो सिरफ और सिरफ फृरंट से निकलेगा, है और फब स्सक्राइर को तो पूँर सुए के जागा सिस्टrekτα है पास्टकर मेंकि कुछे करते को में गुड कि ₹ पुंचे लोगड़ीड में प्रम धनक önएं में पलेयो थे कोई स again कि अजय किस क्णिभास्टकू र्र ग्र Rideल 10 ter now Choक और व्लें ट्राइं F is decreased by 1 Front पे जब item insert करना है Front पे मैं आप गला रहा हूँ मिल्ट के दूर पर यह थीजोशन है Front यहां पे और रेर यहां पे Front टूपे ही रेर थी पे है तूपे फिटिवाइग हो पर है और यहां पर ट्री पर तरी पर और थ्नूटी थी है अपना हम insertion पर इलिगल करते हैं जब insertion की बात करते हैं तो कहां पर कहां से इंसट करना है? Front से या रेयर से Double-end ईट कियो है तो दोनों साथ से इंसट कर सकते हैं जब Front से इंसट करने हो तो इजальной आएगा जब इज defenses आएगा तो Front को Left Side पे मूव करना है जब Front को Left Side पे मूव करना है तो Front is equal to int-1 में यह इसे एड करेंगे front is equal to front minus 1 ठीक है ये insert लिए insert insert जब करेंगे front से तो front is equal to front minus 1 जब insert करेंगे front से insert करेंगे front is equal to front minus 1 जब insert करेंगे rare से तो rare is equal to rare plus one rare को यहाँ पर move रहेगे insert करेंगे rare से rare is equal to rare plus one कैसे insert करेंगे अब यहाँ पर है 3 पर है rare 3 पर है तो rare को जब बैना 4 पर move करूगा तो यहाँ पर rare कि अजाएगा और यहां पर इंसर्ट करना है यह नम्स यहां पर आजयेगा तो तो क्या दो इस साइट पर राइट साइट पर फूजकर नहीं है insert का, जब कि delete का कहा है, from front, front से एकर हमने insert करना हूँ, तो f is equal to f plus 1, और एक हमने insert करना हूँ, from rear, तो डुच ठीक है अब हमने डिविड करना है डिविव करनाया काँसे फिर्म्त फिर्ंट करना टॉ ने कवेजल करो फ्रंट को राइट साइड करना है तो फ्रंट में 3 आ जाएगा और 2 लोकेशन के अपर नमर डिलीट हो किया अब हमने अगर करना है अब हमने अगर करना है फ्रम रेयर अगर हमने रेयर से जो है वो करना है डिलीट यहां से डिलीट करना है तो रेयर जो है वो अगर मिसागे तो यहां पर यहां पर नमबर है 33 तो यह 33 अगर फ्रंट रेयर से हमने रिमूव करना है तो कि अगर रेयर इस इकल टो रेयर प्लसमा तो यह है जो यह जो यह जो अल्गुरिद्म है इसको उसने अल्गुरिद्म की चाहर और यह उसने एक्स्प्रेंट भी किया हुआ है कि यहां पर एक्स्वाइजी है और यहां पर फ्रेंट एक्स्वाइजी पड़ा हुआ है the first element at the front of the value is empty हां यह situation जा है उसने है उसने, Frnt in the Front of the Elevary is empty double ended की हो है, यहां पर इन जगया है उप्ती पढ़ी है जब आफिस पैंगे अधरियने इहां पर एद रीस स्ञारी एंगे टो यह बढ़ना चैनल यह समति एंगे नियरेवगा चैनल क्वार्श приक dit घा सबस Till भीच्वार्श जनल कर विल्के ऐतरे के ट at the front and one item is deleted at the rear. Two item is deleted from the front. Two items deleted from the front, two items deleted from the front. Delete from the front, f is equal to f plus one. F में क्या पड़ाओँ है 2? F में a item delete होगा, front यहाँ पड़ाओँ है, front यहाँ इसको point कर रहा है, front यहाँ इसको point कर रहा है, front is equal to f plus one, f में 3 आजाएगा, फिर रहाँ इसको point आइटम इसको point कर रहा है, f में 4 आगया, और rare से भी एक आइटम डिलेट कर रहा है, to rare is equal to, rare 5 ता, rare is equal to rare minus 1 कि, अगर rate is equal to, rare from, delete from rare, delete from, delete from rare, to r is equal to r minus 1, r is equal to r minus 1, r में 5 ता, तो army क्या जाएगा, army आजाएगा, 4, यह जो double ended की हुए, इसका algorithm जो है, वो भी दिया हुए और इसका जो program है, वो भी दिया हुए, इसका जो algorithm है, insertion का, इसमें extra check लगा रहा है, simple है extra check, पहले initialize कर रहा है, front और rare को minus 1 से, ताकि पता लगे के, जो Q है वो, अभी हमने start नहीं की value में value ले रहा है, side पूछ रहा है कि side से insert करना, अगर side 1 है तो front से, front से हमने क्या करना है, insert करना है, front में insert करना होता है, f is equal to f minus 1 करना होता है, ठीक है, यह side is equal to 1, तो इसके अंदर जाना f is equal to minus 1 है, आपको सामें नजार f is equal to minus 1 है, लेकन check लगा के, ऐसे नहीं f is equal to f minus 1, f is equal to f minus 1 है, और जो value user ने enter की है, वो f की location के उपर, q of double ended q, dq of f q उपर value save कर दिनी है, उससे पहले ही check करना है, कि अगर f में minus 1 है और r में minus 1 है, तो उन दोनों को initialize कर दे, अगर यह वो case है, कि अगर जाना हमारे पास double ended q empty है, अगर आपास double q ended empty है, अभी कुछ भी start नहीं हो, q empty है, तो उस case में f b minus 1 होगा, r e minus 1 होगा, यह उसने इंडिकेशन set कर दिया, indication मतलब यह है कि उसने एक indicator लगा दिये, एक condition लगा दिये, एक situation बता दिये, कि अगर f is equal to minus 1 होगा, r is equal to minus 1 होगा, तो उस case में हम कहेंगे कि जो आपकी q है, वो क्या है, वो empty है, जब q empty है, तो यह first item inside करें है, तो अगर f is equal to minus 1 होगा, r is equal to minus 1 होगा, अगर एक first item नहीं आया, तो इसका मतलब यह होगा, कि अल्रेड़ी q के अदर कोई item पड़ा होगा, तो उस case में क्या करना है, f is equal to f minus 1 करना है. Insate कर रहे हैं फрण इसे, इस इसको, f is equal to f minus 1, front से insight कर रहे हैं, तो f is equal to f minus 1, f is equal to f minus 1, left पर move करेगी front को, इज़र इसको, तो उसको 2-1 करेंगे तो 1 पे f is equal to f-1 नजर आगे हैं सबको f is equal to f-1 और dq of f पे dq of उसकी f location के ओपर value inside कर देनी है अगर f is greater than 0 नहीं है तो उसके लिए dq के अदर जगा नहीं होगी क्योंकि वो अगर value जैना वो इस यहां पर चार नहीं है कि ए तो यह यह फ्यसले शगाने है तो यह चीक है अगर उसको ईंसे रेर से बडाल में रेर न में फैर मनें तक रिखा तो क्या करते है, रेर is equal to rr plus 1, rr ko 3rd उसको अगली जागा बनातो, चोथी location पे रेर है, तो चोथी पे उसको खड़ा करना है, तो rr is equal to, इंसेट फिराम, rr to rr is equal to rr plus 1, जे दिखे, rr is equal to rr plus 1 यहाँ चेका है, तो अगर पहले एक चेक है, अगर पहला इटम है, अगर मरे मर मैंने क्या है नूब कर देना है तो इसकेस में पर कना रियर को शिया। वह कम तो ने क्या करते हैं? ........ istως हुएंड तो फnen सलडाद डंट अपस्टimen जिसे डिल कम घंगिर अगर पा क популяр है? तो यहां पे जगह अपर प्लस नहीं कर सकते हैं, जब रहर इकलत नहीं कर सकते हैं यहां पर इकलत नहीं कर सकते हैं यहेंद है अगर को सब्सक्रालिक Burns,D現gsy अगर हो सबस्क्राइब कर सकते हैं आपनेों कर सकते हैं यहांद पर से उजगे भाभ़ाएं यहांद प्रिंट आजेंगा अगर वहां पर जगह है, आरे रेर जो हैना वह नो से छोटा है, रेर नो से छोटा है, अगर यहां इस केस में रेर नो से छोटा होगा, यहां पर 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 ये इंसर्शन को अलगोरिदम था आपका DQ का डबल हंडेट कीूप इसी देखे से जो है डिलीशन के अलगोरिदम है डिलीशन के बात रिक आरवध ही वैसे ही है डिलीशन के अलगोरिदम हम देख लगेते हैं कि फरंट से डिलीट करना तो front is equal to front plus 1 को रेर से डिलीट करना तो कि अगर हम स्टार्ट करने हैं अगर हमने डिलीट करना है फरंट से फरंट से डिलीट करना है तो वही बात है जो साधा क्यू में है यह वही बात है क्या चीज़ है फरंट से डिलीट करने के लिए फरंट से डिलीट करने के लिए फिस इकल टू एक जगा पी आगे हैं फरंट और रेर दोनों एक जगा पी आगें फरंट और रेर दोनों एक जगा पी आगें तो इसका मतलब यह हुआ कि यह लास्ट आइटम है फरंट और रेर दोनों एक जगा पी आगें तो यह लास्ट आइटम है यह कंडिशन है फरंट इस इकल टो रेर तो दोनों को जो है न माइनस वन कर दें अगर लास्ट आइटम है तो फ्रंट और रेर दोनों एक जगह पी होगा इसको एंप्टी कर दो फ्रंट और रेर दोनों को माइनस वर कर दो तो यह अगर लास्ट आइटम नहीं है तो यहां पर पहुंचगी है सारे अटम यहां नहीं है तो फ्रंट यहां पर पहुंचगी है यह सारे अटम डिलीट होगा है तो उसकेस में क्या करना है तो फ्रंट यहीं होगी कि सारे अटम डिलीट होगा है उसको माइनस वन करते हैं यहां पर लिए क्या जाएंगा है करके देंगे अगर एल्स के केस में का करना है एल्स केकेस में यह सीट्यूशन अगर है तो फ्रंट लीट है फ्रंट यहां पर थ्रीप यह विआ फ्लस वन ठीक है लेकर पहले चेक करके हमने फ्र्स्ट प्लस 1 करना है बिट संपल सी बात है कि फरंटे और रेर, लास्ट अइटम को चेक कि हमने यह लास्ट आइटम के जाएक कि पर बناपनी तो यह लास्ट आइटम और क्लेट करें कि अगर अगर आफ जे है थो आ आफिर होगा इस काρά हमोगा तो इससे होगा तो इस साथ से साथ हो गई है और एल्स में क्या करेंगे f is equal to f plus 1 करेंगे यह situation है हमारी और हमने back side से remove करना है यह back side इस रेर से remove करना है तो r is equal to r minus 1 ऽो भी क्लिबेतना कि यह पुल गोल पूरते जम दो समझाएं नहीं। अगर है गुआरी इन भी को पूर में दिखा लिए करते हैं अगर इसमें दोबार गृत करते हैं is've की सबमें ऐसारी एका कशी कशी थाफम हम स्पाश्ग हाएं तो यहां पर यहां तो डिलेट कर देंगे F is equal to R, F is equal to R, Front and Rear दोनों बराबर है, क्या करेंगे, दोनों बराबर हैं तो इसको टिलेट करेंगे, यह इसको जब दिलेट करेंगे, तो हमारे पास यह लास्ट आइठम होगा, फरंट और रेर दोनों को माइनस वन कर देंगे दोनों को हमने माइनस वन कर दिया है यहां पर माइनस वन कर दिया हमने दोनों को माइनस वन पे लेकर आगे यह माइनस वन लेकर दिया है जो फरंट और रेर दोनों को माइनस वन पे लेकर आजाएंगे तो इसका मतलब यह है कि आपकी यह जो double ended queue है यह empty है, यह खाली है, यह खतम है आपका यह जो algorithm में definite ended queue का इसका इनोंने प्रोग्राम दिया हुई यह प्रोग्राम आप जरूर चला के देखें, चेकर के देखें कि यह सही तरिके से काम का रहा है, यह नहीं का रहा last topic है queues के अंदर priority queues the items in queues are removed from the order in which they are added queues में, अब normal queue की बात normal queue, double added queue को छोड़ने, circular queue को छोड़ने, simple queue की बात करते है कि queue में front से जो है ना remove उते हैं, और rare से insert के जाते हैं तो queue में item किस्ते के से insert करते है rare से add होते हैं और front से remove होते हैं for example when jobs are sent to printer they are placed in a queue, the job search sent first, printed first and the job sent in the end is printed at the end, जो job पहले बेजी हैं वो पहले print होगी जो job बाद मेजी होगी, जो job बाद मेजी बाद मेजी होगी it may not be always requirement, some jobs may be have imported than others अगर किसी company के CEO ने print करना हो printer तो वो फिर उसकी job बाद मेजी प्रिंट होगी, अगर हमने उसके चाहते हैं कि उसकी print पहले होजाए, उसके computer से अगर प्रिंट है तो पहले print होजाए, some jobs may have important than others than the user may like to print the important jobs as soon as possible these types of jobs should be preference in the queue over other jobs for a purpose special type of queue known as priority queue, तो हम पना priority queues बनाते होते हैं, a priority queue is a collection of items in which each item is assigned a priority, the item in the priority queue are processed such that the item have, इस तरी के से process होगे, भाई the item having high priority is processed before to the item having low priority, जिसकी priorities ज्यादा होगी, उसको वो पहले process होगी उसको पहले process होगी, उसकी more than item have the same priority than the user process in the order in which they are inserted in the queue, priority queue हम प्रियारिटी नमबर उसा देंगे इसमें पहले किस क्या process होगा X process होगा, क्योंकि X की priority 1 है फिर Y process होगा, फिर इसकी priority 1 है फिर A process होगा, इसकी priority 2 है फिर क्या process होगा, C process होगा क्योंकि इसकी priority 2 है, इस तो छोड़ देगा कि यहां पे प्रासेस होने काहार्य वरीन वाद्रीक होए जहां पर अब्रासस होने का तर्शेस की कि अंडर हम बना दिए है पहला द्रशेल थी के हम नहीं हम को अलेधा अलेया के लिक्त एक सेपरेट क्यू में सेव कर दो, प्रियारिटी वन के लिए क्यू नमर वन होगी, एकस आया, एकस की क्या प्रियारिटी है, पहले सोचा है दैन में, वन है तो उसको क्यू नमर वन में सेव कर दो, उसके बाद सी आया, सी आया तो, सी की प्रियारिटी चेकी, सी की प्रियारि अपने से जाएंगेम Michy ईयागते ही नभासी उद्म पुड़송 के बाइब अधय बनाए भी सुदू दिर्व को इल्यादय, मुछ बत्वासीस अधया एंगे जोया है, यह तीन खिड़कियां रखी है, जो Q process होगी वो ऐसी प्रासिस होगी जो जो लेडीज वाला जो पंदा है वो टिक्टे पहले देने शुट कर देगा तो Q जल्दी प्रासिस हो जाएगी ठीक हो क्या अब इसको साफ्टर में कैसे रिप्रेजेंट करना है यह देखें यह कोई ना 2D हमें मुझे ना array लगई है यह 2D array लगई है कालम है और रोल है हमने 2D arrays पड़ी थी तो हम इसको ना 2D arrays में जो है वो 2D arrays की शकल में सेफ करते हैं इसका algorithm भी दिया हुआ है और इसने और insertion का भी और deletion का भी और इसका program भी दिया हुआ है तो यह जो तूडी array की processing है क्यूंकि यह इसने program भी उसका दिया हुआ है यह इसका algorithm में आप easily समझ सकते हैं बहुत असा है है तो आपका जो chapter number नुबर फाइव है, वो कंप्लीट हो गया है, यह जो टूडी अरेज के जो है, या पिरियारिटी क्यू जो है, उसका इंसर्शन और डिलीशन का अल्गूरिदम और प्रोग्राम आप फुद देख लीजेगा, आपका चेप्टर नुबर फाइव कंप्लीट है, ओके कलास, ना प्रोग्राम आप वाप इस